हेलो बच्चों, चलिए देखते हैं class 10 chapter 4 new NCERT math के अकॉर्डिंग एग्जांपल नंबर 5 क्या है। Find the roots of the quadratic equation three x square minus two root six x plus two equal to zero. हमारे पास ये Quadratic Equation दे रखी है जिसके रूट्स हमें फाइंड आउट करने हैं। अब मेथड यहाँ पे मेंशन नहीं है तो आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूले का यूज करके भी कर सकते हैं और यहाँ पे फैक्टराइजेशन मेथड से, मतलब स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से भी आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे इक्वेशन क्या दे रखी है, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का two under root six x और प्लस में टू इक्वल टू जीरो। पहला काम क्या होता है बच्चों, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट 1 चाहिए, यहाँ पे 3 है तो हमें इस 3 को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कांस्टेंट से। तो एक रफ इक्वेशन बन जाएगी x square minus two under root six x और थ्री टू जा क्या हो गया, सिक्स इक्वल टू जीरो। ये वर्क आपको रफ साइड करना है। अब हमें ऐसे फैक्टर निकालने हैं कि मल्टीप्लाई करें तो 6 आ जाए और एड सब्ट्रैक्ट करें तो माइनस का टू रूट सिक्स आ जाए। बिल्कुल सिंपल से रूट है यहाँ पे, under root six multiply under root six. अब रूट सिक्स और रूट सिक्स की मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 आएगा। अब दोनों को ले लेते हैं हम नेगेटिव, क्योंकि हमें यहां नेगेटिव साइन चाहिए। नेगेटिव साइन चाहिए तो अंडर रूट सिक्स और अंडर रूट सिक्स, ये वन अंडर रूट सिक्स है, ये भी वन अंडर रूट सिक्स है, दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का टू अंडर रूट सिक्स आ जाएगा। मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो गया, रूट से रूट कैंसिल आउट, तो ये आ गया मेरे पास 6। क्लियर बात हो गई, ठीक है। अब देखो यहां पे क्या आएंगे फैक्टर, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का अंडर रूट सिक्स एक्स माइनस का अंडर रूट सिक्स एक्स और प्लस में टू इक्वल टू जीरो। अब बात आती है भाई इनमें से कॉमन लेने की, कि कॉमन किस तरीके से लिया जाए। वो यहां पे सबसे अच्छा काम है, सबसे अच्छा कंसेप्ट है समझने का, वो समझ लो ध्यान से। जो ये 3 है इसको मैं क्या लिख सकता हूं, 3 को मैं under root three multiply under root three लिख सकता हूं या नहीं, ठीक है। बिल्कुल खोल के समझाऊंगा इसको, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी। Under root three into under root three लिख सकता हूं या नहीं, क्योंकि यहां पे अंडर रूट थ्री और अंडर रूट थ्री का मतलब क्या है, 3 की पावर वन बाई टू मल्टीप्लाई 3 की पावर वन बाई टू। अब यहां पे वन बाई टू और वन बाई टू को जोड़ेंगे तो 3 की पावर 1 हो गई, तो मतलब 3 आ गया। इतनी बात तो पता है आपको। तो यहां पे देखो इसको क्या लिख दूंगा मैं, under root three multiply under root three x square. ये स्टेप आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, ये बस समझाने के लिए कर रहा हूं मैं। माइनस में अंडर रूट सिक्स को क्या लिख सकता हूं, under root two into under root three x. ऐसे ही यहां पे कर सकता हूं मैं under root two under root three x और प्लस में 2 को क्या लिख सकता हूं मैं यहां पे, under root two multiply under root two equal to zero. अब कॉमन लेने में आसानी रहेगी। देखो भाई पहले टू टर्म से कॉमन क्या आ रहा है, एक तो एक्स कॉमन आ रहा है, एक अंडर रूट थ्री कॉमन आ रहा है, ले लिया कॉमन। अंदर क्या बच गया, अंडर रूट थ्री एक्स और माइनस में यहां पे क्या बच गया, अंडर रूट टू बच गया।
अब अगली दो टर्म से आ जाओ, यहाँ पे साइन क्या है, नेगेटिव, नेगेटिव लगा लिया भाई। इनमें कॉमन देखो क्या नजर आ रहा है, अंडर रूट टू कॉमन आ रहा है तो अंडर रूट टू कॉमन ले लिया। अंदर क्या आ गया, अंडर रूट थ्री एक्स, यहां से पॉजिटिव से नेगेटिव साइन जा चुका तो ये नेगेटिव बन जाएगा। यहां पे एक टर्म बच गई under root two equal to zero. आ गई ना बात समझ में। अब देख लो क्या बन गए, under root three x minus में रूट टू, और दूसरा फैक्टर भी क्या आ गया, under root three x minus में root two equal to zero. अब इसको इक्वल टू जीरो कर लो, under root three x minus में root two equal to zero, और ये भी क्या आ जाएगा, under root three x minus root two equal to zero. यहां पे क्या आ गया, under root three x equal to, इसको राइट साइड लेके गए तो अंडर रूट टू आ गया, और एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पे, एक्स इक्वल टू आ जाएगा मेरा under root two by under root three. और इसको इकट्ठा भी लिखना चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हैं, x equal to under root two by three, दोनों का मतलब सेम है। यहां पे इस पे भी सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, अंडर रूट का टू बाय थ्री। तो ये हमारे क्या हो गए यहाँ पे फैक्टर्स या जीरोज हो गए या फिर रूट्स हो गए। समझ में आ गया क्वेश्चन, बिल्कुल अच्छे से माइंड में सेट हो गया होगा कैसे कॉमन लिया जाता है रूट वाली टर्म में। ऐसे स्प्लिट करके लिख लो टर्म्स को, कॉमन लेने में इजी रहेगा, गड़बड़ी नहीं होगी कुछ भी, ना ही कंफ्यूजन होगी। और जिस बच्चे के क्रिस्टल क्लियर है कंसेप्ट, वो यहां से डायरेक्टली कॉमन लेके भी इसको कर सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना। Thank you students.